हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों आज मैं आप लोगों को कटिंग से तैयार गेंदे के पौधों को कैसे लगाया जाए इसका पूरा मेथड यानी पूरा प्रोसेस आपको दिखाऊंगा। तो जब भी आपको गेंदे की कटिंग लगाना हो तो उसकी एक फ्रेश कटिंग जिसकी डाल बहुत ज़्यादा न तो मोटी हो न बहुत पतली हो, इसको आप कोकोपीट में लगाएं और कोकोपीट में लगा करके थोड़ा ऐसी एरिया ऐसी जगह पे रखें जहां बहुत तेज़ धूप ना आती हो। तो आप देखेंगे कि लगभग पाँच छः दिन के अंदर जो है उसमें रूट्स आ जाएंगी। बस ये ध्यान रखना होगा कि जिस जिस पॉट में आप कटिंग लगाएं, जैसे ये देखिए मैंने कप में लगाया है तो ये सूखने ना पाए। और अगर अच्छा तो ये होगा कि अगर आप ऊपर से एक पॉलीथीन की कवर लगा दें तो ये बेहतर होगा, और नीचे से एक होल ज़रूर छोड़ दीजिए ताकि कभी मान लीजिए भूल से एक्स्ट्रा पानी पड़ जाए तो वो नीचे से वॉश आउट हो जाए। तो ये देखिए दोस्तों, ये कोकोपीट में मैंने लगाया था और इसमें बहुत अच्छा डेवलपमेंट हुआ है, यानी खूब अच्छी रूट्स आ गई हैं। आपको रूट्स दिख भी रही होंगी हल्की हल्की। और अब इसको आ, मिट्टी तो ऑलरेडी मैंने तैयार कर लिया है। ये देखिए कई कप में मैंने लगाया है और एक दो में तो कलियां भी आ गई हैं। और ये मार्च का समय इसके लिए बढ़िया है, फिट है। गेंदे की कटिंग आप अब, अभी लगाइए तुरंत, और आप देर कर देंगे तो वो दिक्कत हो जाएगी। यानी अप्रैल के महीने में बहुत तेज़ गर्मी पड़ने लगती है तो कटिंग थोड़ा सा गेंदे की मुश्किल होगी। तो ये देखिए एक टब में मैंने एक ऐसी मिट्टी तैयार की है जिसमें लगभग 50 परसेंट तो पुराना गोबर है और 40 परसेंट जो है मिट्टी है, गार्डन सॉइल है, और 10 परसेंट इसमें मैंने गंगा रेत मिला करके रखा है 10 परसेंट। और थोड़ा सा इसकी मिट्टी थोड़ा सा लूज होनी चाहिए गेंदे के लिए ताकि इसके जो रूट्स हैं खूब अच्छे से फैल सकें। दोस्तों जिस पॉट में भी जिस पॉट में आप लगाएंगे गेंदा उसी तरह से डेवलप लेगा। अगर आपका गमला छोटा है तो आपका गेंदे का पौधा छोटा ही रह जाएगा। अगर बड़े पॉट में लगाएंगे तो उसको विकसित होने का अच्छा अवसर मिलेगा। तो ये एक बड़ा सा टब है दोस्तों, लगभग इसकी ऊंचाई लगभग पंद्रह इंच के आसपास होगी। तो इसी में मैंने इसको लगाना है, यानी गेंदे के तीनों जो तीन कटिंग अभी हमारे पास हैं और बाकी तो मैं गमले में लगा चुका हूँ और इन तीनों को इसमें लगाऊंगा। तो बहुत आसान है, बस इसी तरह से आप जैसे आप देख रहे हैं इसको इसी तरह से आप लगा लीजिए। लगा करके और इसमें वाटर कर दीजिए, वाटरिंग कर दीजिए पानी। तो पानी आप स्प्रे के माध्यम से डालें और ये ध्यान रखें कि अब थोड़ा सा धूप तेज़ हो रही है तो इसकी मिट्टी सूखने न पाए। जब भी आप कोई भी पॉट, कोई भी पौधा हो तो इस बात को ज़रूर ध्यान रखना चाहिए कि गमले की मिट्टी सूखने न पाए, क्योंकि अगर गमले की मिट्टी सूख जाती है तो पौधा डेड भले न हो लेकिन उसका जो लुक्स होता है वो एकदम बेकार हो जाता है। तो ये देखिए, मैंने फुहार के माध्यम से इसमें पानी डाल दिया है और अब लगभग ये चार पाँच दिन के बाद का अपडेट आप देख रहे हैं। ये पौधा अब इतना बड़ा हो गया है, इसमें फ्लावर भी आ गए हैं। तो दोस्तों, गेंदे के संबंध में एक इम्पॉर्टेंट बात ये है कि अगर आपको गेंदे के पौधे को बड़ा करना है तो जो कलियां या फ्लावर्स इसमें आए हैं उसको आपको पिंच कर देना चाहिए, क्योंकि अगर सारी ताकत गेंदे की अगर इन्हीं पर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी तो गेंदे का पौधा ऊंचा नहीं होगा, यानी बढ़ेगा नहीं। तो अभी थोड़ा सा सब्र करते हुए जितनी भी कलियां और फ्लावर्स हैं उनको मैं हटा दे रहा हूं ताकि ये पौधा थोड़ा सा ऊंचा हो जाए, क्योंकि ऊंचा हो जाएगा और घना हो जाएगा तो उसमें और भी ज़्यादा कलियां आएंगी और फ्लावरिंग और भी अच्छे से होगी। तो फ्रेंड्स, गेंदे में वैसे तो जल्दी कोई कीट वगैरह नहीं लगता है, थोड़ा सा मकड़ी वगैरह लगता है, तो ये थोड़ा पानी की फुहार के माध्यम से अगर आप इसमें पानी डालते हैं तो वो सब प्रॉब्लम्स दूर हो जाएंगी। और कभी-कभी आप नीम ऑयल का स्प्रे भी कर सकते हैं। जो कर्ली लीफ की प्रॉब्लम होती है वो इसी कीड़े की वजह से, एफिड्स की वजह से होती है, तो आप नीम ऑयल का डिटर्जेंट में थोड़ा सा घोल बना करके आप स्प्रे कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स ये देखिए, ये लगभग पंद्रह दिन के बाद का अपडेट है। मेरा पौधा कटिंग के बाद ये इतना अब घना हो गया है और इसमें खूब ढेर सारी कलियां दिखाई दे रही हैं। बस फ्लावरिंग के लिए ये तैयार हो गया है अब। खूब ढेर सारी, ये देखिए ढेरों कलियां इसमें आपको दिखाई दे रही होंगी। तो इस तरह से हमें कटिंग को, गेंदे की कटिंग का लगा अच्छा समय है ये, होली के आसपास का समय गेंदे के लिए बहुत अच्छा होता है, सभी पौधों के लिए बहुत अच्छा समय होता है ये, क्योंकि न बहुत तेज़ ठंड है न गर्मी है। पौधों की कटिंग आप आराम से इस समय लगा सकते हैं। तो ये देखिए लगभग 20 दिन के बाद का ये अपडेट है और हमारा पौधा ये है खूब बड़ा होता जा रहा है, तीनों पौधे खूब बड़े हो रहे हैं और काफ़ी घने भी हैं और इसमें फ्लावर्स धीरे धीरे आ रहे हैं और कुछ ही दिनों में ये पूरा टब है वो फूलों से भर जाएगा। तो उसका भी एक लुक आपको मैं दिखाऊंगा।
काफ़ी अच्छा लगता है ये गेंदे के पौधे में एक उसकी पत्तियों में भी खूब खुशबू होती है, जो कि मच्छरों को दूर रखती है। तो ऐसे पौधे को अपने गार्डन में तो ज़रूर लगाना चाहिए और हमारे गार्डन का ये सबसे नॉर्मल पौधा है, ये हमारे गार्डन में ज़रूर रहना चाहिए। तो दोस्तों, वीडियो कैसा रहा प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें। तो वीडियो देखने के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।